तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा, लॉंग हाव चैंग सी को अपनी वफादारी सावित करने के लिए अपनी जान दे दीता है, लेकिन चैंग सी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, चैंग सी लॉंग हाव की बॉड़ी को सहर की चोराय बटांगने के लिए कहता है और वो पूरे सहर के सामने चैंग सी पर गलत इलजाम लगवाता है, जब फैंग को इसके बारे हैं पता चलता है, तो फैंग चैंग सी को मानने के लिए उसके पास जाने लगता है, लेकिन तभी जनरल उसे रोकते हैं और उसे सांथ कराती है, तो फैंग जनरल से बोलता ह तब ही बाहर से टैंक भागते हुँ उसके पास आता है और वो उसे कहता है कि तुम यहां क्या कर रही हो देखो मैं तुम्हारे लिए कितनी सुन्दर चीज लेकर आया हूँ टैंक के हातों में एक मुर्गा होता है टैंक बोलता है कि यह मुर्गा कॉक फाइट का विनर है टैं आपका काम चेक करने कभी भी आ सकते हैं लेकिन टैन को इससे कोई फर्ग नहीं पड़ता टैंग अभी भी बाहर जा रहा था लेकिन तभी अचानक सिटी की सिक्योरिटी बेल बजने लगती है ये सुनका टैन बोलता है कि सायद किसी चोड ने हमारी सिटी पर अटैक किया है त इसके बाद हमारा व्यू सिट होता है और हम देखते हैं कि फैंग सभी लोगों के बीच से निकलते हुए आगे जा रहा था फैंग ने अपने चेहरे को कवर कर रखा था उसको देखकर सभी लोग सोचते है कि आखिर ये कौन है जिसने अपने चेहरे को कवर करके रखा है इ फैंग उन सारे मास्क को देखता है और तभी उसकी नजर एक नए बने हुए मास्क पर जाती है इसको कुछ टैप पहले ही भटी से बाहर निकाला गया था फैंग उस मास्क को उठाने क्लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो वो आदमी उसको मना करता है लेकिन फैंग उस इग्नोर करके उस मास्क को उठाकर अपने चेहरे पर लगा लेता है जिसकी जासे फैंग को काफ़े पेन होता है वो आदमी फैंग से कहता है कि तुम पागल हो गई हो तुम ये क्या कर रहे हो लिकिन फिर भी फैंग उस मास्क को नहीं निकालता फैंग उस मास्क की वज़ा और तो यह लोग प्लीज से कहते है कि तुम कौन हो है तो प्लीज उसकी बोडी को सुरकषित नीचे उतार दो तो ये सुनकर वो सोलजर्स पोलते हैं कि हमें मास्टर चैंग सी न आडर दिया है और तुम बेना उनकी पर्मिसन कि इस बॉड़ी को यहां से नहीं ले जा सकते। वो लोग फैंग से कहते हैं कि तुम कौन हो हमें अपना चेहरा दिखाओ। की बात सुनकर फैंग अपनी टूपी हटा देता है जिसके बात वो लोग फैंग का चेहरा देकर काफी डर जाते हैं तब ही कुछ लोग फैंग का चेहरा देकर बात करते हैं कि इसका चेहरा कितना डरावना है बिल्कुल बूतों की तरह तब ही वो सोलजर्स फैंग को देकर ब वेपन टेकनिक का इस्तमाल करके उन सभी soldiers को मारने लगता है लेकिन तभी वो soldiers fang को बीच में घेर लेते हैं और उस पर अपने भालों से अटेक करते हैं इसकी वजह से fang की body injured हो जाती है और उसकी body से blood निकलने लगता है उन सभी soldiers ने fang को घेर कर पकड़ लिया था लेकिन त वो soldiers दुबारा से fang को घेरने की कोशिस करते हैं और उस पर चारों ओर से अटेक करते हैं लेकिन तभी fang अपने defense furnace का इस्तमाल करता है और वो उन सभी के अटेक को block कर देता है सभी soldiers fang पर अटेक करने के लिए उसके पास आ रहे थे लेकिन तभी हम देखते हैं कि एक व्यक अटेक करता है और वो अपनी फुल स्ट्रेंड में defense furnace का इस्तमाल करता है जिससे धीरे-धीरे करके उसके defense furnace का size बढ़ता जा रहा था और सभी soldiers मिलकर भी उसे नहीं रोक पाते फैंग उन सभी soldiers को दूर ढखेल देता है फैंग लॉंग हाओ को याद करता है और वो कहता है कि लॉंग हाओ ने जो भी किया वो सब यॉंग चैन सिटी के लिए किया उसने कभी भी किसी को धोका नहीं दिया इस पूरी सिटी में लॉंग हाओ से जज़ा वफादार कोई भी नहीं होगा इसके बाद फैंग उन सभी soldiers पर गुस्से में अटेक करता है और कहता है कि तुम सभी लोगों ने उस पर गलत इल्जाम लगाई है फैंग उन सोलजर के साथ fight करते हुए उन्हें लॉंग हाओ के बारें बताता है कि लॉंग हाओ कभी भी अपने वादे को नहीं कर सकता तुम लोगों को बस दूसरों पर इल्जाम लगाने आते हैं फैंग गुस्से में उन सभी soldiers को मारता हुआ जा रहा था फैंग ने वहां मौझू 90% soldiers को मार मार कर बहुत ही ज़दा injured कर दिया था और जो बचे हुए soldiers थे वो फैंग को गुस्से में देखकर ही डर जात हैं और तब ही हम देखते हैं कि सिटी के गेट के उपर से दो लोग फैंग को देखते हैं और इसी की साथ हमारा आज का यह एपिसोड यही एंड हो जाता है